So hello students, welcome to IFAS। तो आज मैं आपके सामने एक और कंसेप्ट लेकर आया हूँ, न्यू कंसेप्ट। सो ये कंसेप्ट में क्या है कि CLASSICAL MECHANICS में काफ़ी बार ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जहाँ पर आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम को चेंज करना पड़ता है। ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम से न्यू किसी कोऑर्डिनेट सिस्टम में जाना पड़ता है टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। तो ऐसा क्यों करते हैं कि सब इसको ऐसे समझ लीजिए कि ट्रांसफॉर्मेशन इसलिए करी जाती है कि सपोज that आपके पास कोई प्रॉब्लम है और वो किसी कोऑर्डिनेट सिस्टम में अच्छी तरह सॉल्व नहीं हो सकती। अच्छी तरह से मेरा मतलब है कि डिफिकल्ट है सॉल्व करना, ठीक है, हो जाएगी पर डिफिकल्ट रहेगा काफ़ी। तो प्रॉब्लम को आसान बनाने के लिए आप उसे एक न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में लेकर जाते हो जिसमें वो आसान तरह से हमें दिखे। तो इस वजह से हम ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि आपको पुराने सिस्टम में, तो यहाँ पर आपके दो सिस्टम होंगे, एक ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम होगा और एक न्यूअर होगा, न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। तो पुराने कोऑर्डिनेट सिस्टम में, ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम में आपको हैमिल्टोनियन गिवन है, राइट। आपको क्या है, हैमिल्टोनियन गिवन है। आपको नए कोऑर्डिनेट सिस्टम में ये हैमिल्टोनियन बताना है क्या होगा। जनरेटिंग फंक्शन का कंसेप्ट यहाँ पर यूज होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं जनरेटिंग फंक्शन आपको गिवन भी है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है CSIR NET और GATE पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, सो देखिए इसको कैसे करते हैं। तो सब कुछ छोड़ के सबसे पहले आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि ये जो कोऑर्डिनेट, ये जो आपके पास जनरेटिंग फंक्शन है ये कौन से टाइप का है। तो आपके पास चार टाइप के जनरेटिंग फंक्शन होते हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप स्मॉल क्यू और कैपिटल क्यू है फर्स्ट टाइप का जनरेटिंग फंक्शन है। तो आपके पास चार चीजें हैं, small Q, small P, capital Q, capital P, ठीक है। ये दोनों जो है स्मॉल वाले ये ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम में है और कैपिटल वाले ये नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम में है, राइट। तो अब आपको ये देखना है कि यहाँ पर स्मॉल क्यू और कैपिटल क्यू है, यहाँ पर स्मॉल क्यू कैपिटल क्यू है, बचे कौन से यहाँ पर, ये स्मॉल पी और कैपिटल पी। तो इनके लिए आप ये जनरेटिंग फंक्शन को यूज करें, इन्हें निकालने के लिए आप ये जनरेटिंग फंक्शन को यूज करें। तो देखिए मैं निकालता हूँ स्मॉल पी, स्मॉल पी क्या होगा, del F by del Q, तो ये क्या आता है आपका क्यू बाई क्यू स्क्वायर हो जाएगा। सिमिलरली अगर कैपिटल पी निकालूं तो del F by del capital Q, तो ये क्या हो जाएगा आपका, माइनस आएगा यहाँ पर, minus del F by del Q, तो ये हो जाएगा आपका कितना, वन अपॉन क्यू। तो ये तो अब आपने निकाल लिया जो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं थे, small Q, small P, capital Q, capital P. Generating function में जो चीज है उन्हें छोड़ के जो दो चीज बची उनको निकाल लीजिए, ठीक है। अब जनरेटिंग फंक्शन में एक्सप्लिसिटली कोई टाइम डिपेंडेंस तो है नहीं, तो आप आराम से काम कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है एच डैश क्या होता है नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम में, H plus del F by del T. तो यहाँ पर एक्सप्लिसिट टाइम डिपेंडेंस तो है नहीं फंक्शन पे, तो इसको तो जीरो। तो अब आप डायरेक्टली काम कर सकते हैं, डायरेक्टली चेंज कर सकते हैं, आपको टाइम की कोई चिंता नहीं है कि यहाँ पर कोई एक्सप्लिसिटली टाइम डिपेंडेंस होती तो हम इसमें ऐड करते, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से स्मॉल क्यू की वैल्यू निकाल लिया आपने, Y one upon capital P, और यहाँ पर आपने इसको डाल दिया, तो यहाँ से कैपिटल पी स्मॉल पी की वैल्यू निकल कर आएगी कितनी, ये आएगी पी स्क्वायर क्यू, ये निकल कर आ गई।
सो एक्चुअली में हमने क्या काम करा इन दोनों रिलेशन से, आप देख सकते हो हमने ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम में जो हमारे कोऑर्डिनेट और मोमेंटा थे उनको नए कोऑर्डिनेट सिस्टम के कोऑर्डिनेट्स और मोमेंटा में चेंज कर दिया। ओके, सो यहाँ पर देखते हो स्मॉल पी इस कैपिटल वेरिएबल्स में चेंज हो चुका, स्मॉल क्यू कैपिटल वेरिएबल में चेंज हो चुका। अब सिंपल क्या करना है, जहां पर स्मॉल पी है वहां पर ये डाल दीजिए और जहां पर स्मॉल क्यू है वहां पर ये डाल दीजिए, ठीक है। तो स्मॉल क्यू में ये डाल दीजिए, स्मॉल पी में ये डाल दीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। तो मैं लिखता हूँ एच डैश पी क्यू, अब तो मेरा नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम में आ चुके हैं हैमिल्टोनियन, तो देखिए कैसा आएगा। स्मॉल पी की जगह ये वाली वैल्यू रख दीजिए P square Q, so P square Q upon इसका square upon two M plus half M omega square Q square, small Q, small Q की value one upon capital P, so this is half m omega square q square, q is 1 upon capital P, so this will be 1 upon P square. So this will come out to be h dash PQ is equals to P की power 4 q square upon 2m plus m omega square upon 2p square. अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पहले मोमेंटा और कोऑर्डिनेट थे वो पुराने कोऑर्डिनेट सिस्टम में स्मॉल अक्षरों से रिप्रेजेंट करा था, वो अब कैपिटल अक्षरों में यानी कि नए कोऑर्डिनेट सिस्टम में बदल चुके हैं। तो आपका हैमिल्टोनियन ओल्डर से न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में बदल चुका है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को ऐसे परफॉर्म करना है। तो मैं आपको फिर से बता देता हूं ट्रिक क्या है। सबसे पहले एक हैमिल्टोनियन आपको गिवन होगा और एक जनरेटिंग फंक्शन आपको गिवन होगा, ठीक है। आपको उस हैमिल्टोनियन को उस जनरेटिंग फंक्शन के थ्रू नए कोऑर्डिनेट सिस्टम में चेंज करना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप जनरेटिंग फंक्शन देखेंगे, उसमें कोई दो वेरिएबल्स मौजूद होंगे, कुल मिलाकर चार वेरिएबल्स हैं, क्यूपी छोटे वाले जो कि ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम में है, क्यूपी कैपिटल वाले जो कि नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम में है। इनमें से जो भी दो दे रखे हैं उनके अलावा जो दो बचे उनके लिए रिलेशन लिख लीजिए। उनके लिए रिलेशन जब आप लिखेंगे तो वहां से आपको पुराने वाले के, पुराने वालों का जो आ, आपके पास मोमेंट और कोऑर्डिनेट है पुराने वाले ओल्डर कोऑर्डिनेट सिस्टम में, उनका नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम से रिलेशन मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर स्मॉल वाले को स्मॉल अक्षरों से रिप्रेजेंट करा है मोमेंटा को, तो ये वाले का हमें रिलेशन मिल गया नए वाले कोऑर्डिनेट सिस्टम के मोमेंटा और कोऑर्डिनेट से, और यहाँ पर इसका पुराने वाले के कोऑर्डिनेट का हमें नए वाले के मोमेंटा से रिलेशन मिल गया, ठीक है। तो कुल मिलाकर बात यह है आपको स्मॉल अक्षर कैपिटल अक्षरों में चेंज करना है, वेयर स्मॉल अक्षर denotes the older coordinate system and capital अक्षर डिनोट्स द न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम, ठीक है। तो कैपिटल लेटर्स आपके नए कोऑर्डिनेट सिस्टम, स्मॉल लेटर्स आपके पुराने कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो पुराने वाले को नए वाले में चेंज करना है। तो हमें एक रिलेशन चाहिए जो कि पुराने वाले कोऑर्डिनेट और मोमेंटा को नए वाले कोऑर्डिनेटर मोमेंटा से रिलेट करता हो। तो हमने ये निकाल लिया स्मॉल पी और स्मॉल क्यू, और हमने इनको इसमें डाल दिया हैमिल्टोनियन में, और अब हमारा चेंज होकर आ गया हैमिल्टोनियन। ओके, सो इस टाइप से आपको ये क्वेश्चन प्रोसीड करने हैं। सो होप आप सबको अच्छा लगा होगा ये कंसेप्ट। इसी तरीके के नए नए कंसेप्ट हम रोज लेकर आते हैं, आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, फॉलो करे, फॉलो करते रहिए हमें। ओके, सो इस तरीके के आप नए नए हम आपको रोज कंसेप्ट बताएंगे, जिससे आपके CSIR NET के प्रिपरेशन कुछ पाँच दस मिनट में अच्छी एक बूस्ट मिल जाएगा। Okay, okay, thank you.